फंडामेंटल राइट्स को लर्न करने के लिए, याद रखने के लिए एग्जाम में बेशक वो डिस्क्रिप्टिव हो या ऑब्जेक्टिव टाइप हो, आ, कैसे करना है उसके लिए कुछ स्ट्रेटजीज ट्रिक आपके सामने रखने लगा हूं। आर्टिकल हमारे सामने होंगे और आर्टिकल का एक कंटेंट होगा। जैसे ये आर्टिकल हमारे सामने होंगे, उसका एक हेडिंग होगा, वो लिखेंगे और उसके बाद जो ब्रीफ डिस्क्रिप्शन होगी, ब्रीफ कंटेंट, ये हेल्प करेगा आपको डिस्क्रिप्टिव टाइप ऑफ क्वेश्चन में और ये हेल्प करेंगे आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में, कोई भी एग्जाम हो। तो आ, <laughs> ये स्पेशल है कि सीखना बोझ नहीं है, याद रखा जा सकता है। तो सबसे पहले Right to Equality को समझना है तो उसका फंडामेंटल समझ लेना चाहिए, क्योंकि साथ में ही उसके इक्विटी का कंसेप्ट भी आएगा। मैं सबसे पहले समझ लीजिए कि भेदभाव, डिस्क्रिमिनेशन, डिस्क्रिमिनेशन तीन तरह का हो सकता है, नेगेटिव डिस्क्रिमिनेशन, नो या जीरो डिस्क्रिमिनेशन और पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन। तीनों को समझने के लिए एक ही एग्जांपल लेके चल रहा हूं। यहां पर ये मान लीजिए साइज में एक मैंने बड़ा शख्स बना दिया, इसका मतलब साइज में बड़ा क्या है, ये इन जहां तो ये एजुकेशन में हायर है या सोशल इकोनॉमिक स्टेटस में हायर है। यहां पर तीन बातें होगी, एक एजुकेशन, एक सोशल और इकोनॉमिक। और दूसरा शख्स है वो जहां तो सोशो इकोनॉमिक जहां एजुकेशन में किसी भी एग्जाम्पल ले लीजिए वो छोटा है, मतलब ये कम पढ़ा हुआ है, ज्यादा पढ़ा हुआ है, ये ज्यादा अमीर है या गरीब है, कोई ऐसी एग्जाम्पल ले लीजिए। अब नेगेटिव डिस्क्रिमिनेशन क्या है कि किसी सरकारी संस्था या किसी भी सोशल फंक्शन में ये जो बड़े ऑलरेडी बड़ा है उनको और ऊपर बड़ा उठाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल एक पुलिस केस है तो वहां पर अमीर लोगों की सुनी गई, गरीब लोगों की कोई सुनी नहीं गई। It means this is a negative discrimination. जब जो ऑलरेडी ऊपर हैं उनको और अमीर को और अमीर करना नेगेटिव डिस्क्रिमिनेशन है। नो डिस्क्रिमिनेशन क्या है, बेशक पहले डिफरेंस एग्जिस्ट कर रहे हैं लेकिन सभी को सेम माना जाएगा। अगर ऐसा होता है तो ये हो गई, दूसरे पेन से लिख देता हूं, ये हो गई इक्वालिटी। जैसे पंजाब सरकार ने सभी को बिजली का बिल माफ कर दिया जिन्होंने तीन सौ से कम यूनिट है। और तीसरा है पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन। पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन में जो ऑलरेडी पीछे रह गया था किसी भी एरिया में, उसको एक्स्ट्रा सपोर्ट दी जाती है कि वो ऊपर उठ सके। तो यहां पर आगे वाला ऊपर उठ रहा था, नेगेटिव डिस्क्रिमिनेशन है। यहां पर जो पीछे रह गया था, बैकवर्ड क्लास है, शेड्यूल्ड कास्ट है, शेड्यूल्ड ट्राइब है, वुमेन है, वीकर सेक्शन है, ऐसी बातें होंगी इस आर्टिकल में, तो उसको ऊपर उठाना है। This is most important. ये क्या होगा, इक्विटी।
हिंदी में समता, और यही इंक्लूजन होगी। और ये क्या होगी नेगेटिव, कि ये आ, इन लोगों को पावरलेस करना होगा और इनको एक्सक्लूड करना है, मार्जिनलाइज करना है, ऐसे शब्द यहां पर यूज होंगे। इसके बिल्कुल विपरीत ऐसे शब्द यहां यूज होंगे। तो कॉन्स्टिट्यूशन Right to Equality में सेम सेम की पहले आर्टिकल बात करेंगे। पहले आर्टिकल जैसे पंद्रह ही है, पंद्रह ए जो वन होगा वो कहेगा सबको समान अधिकार है, पंद्रह टू भी शायद कह देगा ये है। उसके बाद एक्सेप्शन शुरू हो जाएंगी कि कुछ कैटेगरीज ऐसी हैं जिनको एक्स्ट्रा सपोर्ट या एक्स्ट्रा अपॉर्चुनिटी या एक्स्ट्रा हेल्प दी जाएगी। वो क्या हो गई, इंक्लूजन या इक्विटी हो गई, जो पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन है, जो सिंपल शब्दों में जो रिजर्वेशन के जरिए कॉन्स्टिट्यूशन में की गई है। अब Right to Equality इन दो बातों की कॉन्स्टिट्यूशन नेचुरली है, इन दो के इर्द गिर्द घूमेगा, दोनों की बातें होंगी हर आर्टिकल में, इसको हर हालत में खत्म कर दिया जाएगा कॉन्स्टिट्यूशन में। आइए देखते हैं कि इनको याद कैसे करना है। सबसे पहले मेरे पास है Article चौदह, ये लिख लिया मैंने Article चौदह, और चौदह को याद मैंने इंग्लिश में भी लिख लिया और हिंदी में भी लिख लिया। आपने भी अपनी कॉपी पर लिया, एक सिर्फ क्या, क्या लिखना है, चौदह लिख लिया ऐसे और ऐसे और ऐसे। मैंने चौदह को वैसे लिखता हूं ऐसे, मुझे कैसे याद हुआ था, मैंने एकदम इसको चार था इसको ऐसे मिला दिया और इसको ऐसे घुमा दिया, ये बन गया बी। और बी इसका मेन आइडिया क्या था, बिफोर लॉ, इक्वालिटी के कर रहे हैं ना, ये बिफोर लॉ, इतना कॉपी पर लिख लिया। जब भी चौदह आया मैं चौदह को घुमाया और बी बन गया और बी से चौदह बिफोर लॉ बन गया। दूसरा तरीका क्या था कि ये ऑलरेडी एफ था, एफ को मैंने ये करके घुमा दिया, ये मैं, मैं एकदम मान लिया कि बी बन गया है, फिर भी मैंने बना दिया कि बिफोर लॉ। इसकी ये डिस्क्रिप्शन लर्न करनी या लिखनी एग्जाम में डिफिकल्ट है, लेकिन इसका सिंपल मीनिंग आप लिख सकते हो कि सभी व्यक्ति भारत के कानून के सामने बराबर हैं, उनसे कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, आ, उनकी इक्वालिटी को प्रोटेक्ट किया जाएगा। ये जो नीले कलर वाले हैं ये सेंट्रल आइडिया, बाकी कुछ भी याद रखने की जरूरत नहीं है, आपके सामने इसलिए रखा है अगर आपने पढ़ना हो। हिंदी में के किसी भी तरह के भेदभाव से बचाया जाएगा, उनको समान रूप से रक्षा की जाएगी, लेकिन एक्सेप्शन है, जैसे पीछे बोल के आया हूं कुछ एक्सेप्शन होंगी। वो दो वर्ड क्या है, जब आर्टिकल फोर्टी आए तो president and governor are not answerable to any court. राष्ट्रपति या राज्यपाल, ये अपवाद क्या है, राष्ट्रपति या राज्यपाल आ, कोई भी इन पर आपराधिक कार्रवाई नहीं की जा सकती जब वो कार्यकाल में हैं। तो फिफ्टीन को मैंने कैसे रखा, फिफ्टीन लिखा, इंग्लिश में लिखा और हिंदी में भी लिख लिया। हिंदी का प से पंद्रह जो था, पी इसका बना लिया कि प से आवाज से पंद्रह बना लिया और ऐसे ऊपर लिखा अपनी कॉपी पर, और पी से क्या आगे लिख दिया, प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन। मेरे बोलने से आपको लर्न नहीं होगा, आपके लिखने से आपको लर्न होगा, ये बात ऐड करना चाहता हूं। और वो कौन से पांच बेस हैं जिसके आधार पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा? Race, religion, caste, place of birth and sex. इसको एसोसिएट करने की जरूरत नहीं है, जनरली ये याद हो जाते हैं। अब ये देखिए पंद्रह वन एंड पंद्रह टू कह रहे हैं कि इन दो इन पांच बेसिस पर किसी भी नागरिक के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। मतलब एग्जाम्पल आपके सामने है कि क्योंकि ये ट्रेडिशनल इंडिया में होता था, अब बहुत कम हो गया है। सार्वजनिक स्थानों पर पहुंच, सभी जने जा सकते हैं, आप बस में, ट्रेन में, कहीं भी जा सकते हो, किसी तरह का आपका नस्ल, धर्म, जात, जन्म स्थान या लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता। तालाबों, कुओं, घाटों पर ये तब भेदभाव होता था क्योंकि कुछ ग्रुप्स या कास्ट के बेस पर किन्हीं कुछ लोगों को कुओं से पानी भरने नहीं दिया जाता था, तो वो, वो सभी चीजों का भेदभाव हटाया जा चुका है। प्रेसिडेंट को <laughs> एक्सेप्शन दी गई। ऐसे ही इस लॉ में इक्विटी इक्विटी का क्या है कि सभी जने बस में सफर कर सकते हैं। तो यहां पर इनजस्टिस दिखाई दे रहा है कि एक प्रेग्नेंट वुमेन है, जरूरत उनको है तो इनको सीट मिलनी चाहिए। That is why government ने क्या कर दिया, बसेस में कुछ सीट्स फीमेल के लिए रिजर्व कर दी क्योंकि उनकी जरूरत ज्यादा है, बच्चों के लिए रिजर्व कर दी। ये ट्रेन का डिब्बा है जहां लिखा है पुरुष प्रवेश निषेध है, ये सिर्फ रिजर्व है फीमेल के लिए, उनकी सेफ्टी के लिए। तो ऐसी डिस्क्रिमिनेशन ये कि कौन सी हुई जो पीछे बात करके आए हैं, पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन। इसको क्या कहेंगे, इंक्लूजन। इसको क्या कहेंगे, इक्विटी। ये आर्टिकल में शामिल है। कहां कहां शामिल है, आर्टिकल थ्री में। अच्छा, फिफ्टीन थ्री। अब इसको कैसे याद रखना है, मैंने इसे तीन लिखा था, जो बोर्ड पर बताता हूं। मैंने लिखा पंद्रह और यहां लिख लिया ऐसे तीन, और तीन को बाद में घुमा दिया ऐसे, ये बन गया वुमेन एंड चिल्ड्रन। और ऐसे ही चार पांच लिख के, मुझे पता है कि साथ में और कैटेगरी वीकर सेक्शन में कौन सी आती है, बैकवर्ड क्लासेस जिसको एस सी एस टी बोलते हैं, वो चार पांच में आ गए। छह में क्या आ गया, छह का मुझे एकदम इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन। अगर पंद्रह की सब डिवीजन याद करनी है तो ये जरूरी है, ये इसलिए बताया कि ये एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछा जाता है। तो ये उसकी डिस्क्रिप्शन है, इंग्लिश में रीड कर सकते हो, और ये मतलब डिटेल में याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ जितना बताया है उतनी याद करने की काफ़ी है, उतना काफ़ी आपके लिए। Article सोलह को कैसे याद किया, ये लिखा मैंने सिक्स और छः के गोले को घुमाता रहा, ये क्या हो गया भाई, ये बन गया हाँ इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी। अपॉर्चुनिटी यहां पर लिख भी दिया। अपॉर्चुनिटी किसकी, पब्लिक, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट। अगर पब्लिक नहीं भी लिखना, एम्प्लॉयमेंट याद रख सकते हैं। मैं यहां क्यों लिख रहा हूं कि आपने लिखना है। अपॉर्चुनिटी ऑफ एम्प्लॉयमेंट इतना याद रख सकते हैं, सभी को इक्वल है। मतलब क्या है इसका, कोई भी गवर्नमेंट की जॉब निकलती है तो एक ओपन एडवर्टाइजमेंट आती है जिसमें सभी को इनवाइट किया जाता है, जो भी एलिजिबल हैं, तो उन सभी को ये प्रोवाइड करना, इंफॉर्मेशन देना, ये इक्वालिटी है। लेकिन आगे जाके इक्विटी आ जाएगी। ऐसी कोई पोस्ट निकलती है तो race, religion, caste, sex, place birth, residence के बेस पर कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा। पर जो बैकवर्ड क्लासेस हैं, जैसे पीछे बोल के आया हूं, उनके लिए रिजर्वेशन है। ये बात बताने की जरूरत नहीं है। कोई भी टीचर की भी जॉब निकलती है तो ओ बी सी की, एस सी, एस टी की, वुमेन की है ना, वो रिजर्वेशन होती है। वो इक्विटी आ गई कि उनको स्पेशल थोड़ी सी सपोर्ट देके बराबर करना है। तो एक दो में इक्वालिटी दिखाई देगी आपको, और उसके बाद में स्पेशल जो प्रोविजन होगी तीन चार पांच, नॉर्मली ऐसा होता है। ये लर्न करने के लिए नहीं, आपको आइडिया दे रहा हूं। अगर ऐसे एग्जाम में पूछा जाए कि सोलह चार जो है किससे रिलेटेड है, नेचुरली वो इक्विटी से है, वो स्पेशल क्लास से होगा, वो सभी के लिए सेम नहीं होगा। ये आपको इंडिकेशन बता रहा हूं। सेवनटीन, आर्टिकल सेवनटीन ऐसे भी लिख लिया और सत्रह भी लिख लिया। सत्रह का मैंने बना लिया स्पर्शता, स्पर्शता मतलब जिसको हम छू सकते हैं। तो ये आर्टिकल क्या कहता है कि कोई भी व्यक्ति किसी को भी छू सकता है, क्योंकि अनटचेबिलिटी या अस्पृश्यता जो था वो एक सोशल इवल थी जो कि ऑक्यूपेशन या कास्ट के बेस पर कुछ ग्रुप्स या कास्ट के मेंबर को छूना बहुत बुरा माना जाता था, जो कि ह्यूमैनिटी के प्रिंसिपल के अगेंस्ट है। नेचुरली कल्चर तो ऐसा होना चाहिए था कि, लेकिन इंडिया ऐसा कल्चर बना नहीं सका अपनी ट्रेडिशन में, वो गंदा कल्चर ही रहा कि किसी को छूना या किसी को धार्मिक स्थान पर किसी को कुएं से पानी ना भरने देना, ये बिल्कुल गलत ह्यूमन मानवता के प्रिंसिपल के खिलाफ है। लेकिन कानून यहाँ पर कह रहा है कि ऐसी ईवल को आ, बंद किया जाता है और कोई भी व्यक्ति किसी को भी स्पर्श कर सकता है, उसके स्पर्श करने को नीचा साबित नहीं किया जाएगा, ये इसका मीनिंग है। अगर कोई सोसाइटी किसी को ऐसी कमेंट कर करके डिसेबल करती है, बीमार करती है, तो वो ऑफेंस माना जाएगा अकॉर्डिंग टू this article. तो यहां आपने क्या करना है, सेवनटीन सत्रह लिखना है और एबोल्यूशन ऑफ अनटचेबिलिटी, मैंने उसका सेंट्रल आइडिया जो था अनटचेबिलिटी इंग्लिश में है और हिंदी में अस्पृश्यता, उसको उठाया और सत्रह को उठाया और इस स को इस स से जोड़ दिया और लिख लिया, उसका मीनिंग जो था डिस्कस कर लिया। ऐसे ही आपने अपनी कॉपी पर करना है। ये डेफिनेशन है अनटचेबिलिटी की और this is end of caste discrimination, ये जो आर्टिकल है वो करता है। इस आर्टिकल को डिटेल में पढ़ना है तो कास्ट सिस्टम इंडियन, इंडिया में ये सिर्फ अपराध इंडिया में ही किया जाता है, ये अपराध है डिस्क्रिमिनेशन, नेगेटिव डिस्क्रिमिनेशन। यहाँ जो मैंने लिखा था ना, ये वो रहा है कि कुछ लोगों को ऊपर रखा जाता है, कुछ लोगों को कैटेगरी में ही शामिल नहीं किया जाता, तो जिनको एक्सक्लूड कर दिया गया उनको इंक्लूड करने के लिए इक्विटी के प्रिंसिपल है, समता के प्रिंसिपल हैं, वो समानता की तरफ उनको लाया जा सके, तो ये बिल्कुल गलत दिखाई नहीं देता। नेक्स्ट है Article अठारह। मैंने इसे कैसे याद रखा था, अठारह ऐसे लिखा था और ऐसे इसको काट दिया, ये बन गया उ हिंदी का। और इसका सेंट्रल आइडिया क्या है, यहां पर अंडरलाइन कर दिया उपाधियां, मैंने ऐसे करा, यहां पर उपाधियां लिख दिया। और क्या है, Abolition of titles, वहां था एबोल्यूशन ऑफ अनटचेबिलिटी, यहां था टाइटल। दूसरा इसको कैसे जोड़ सकते हैं, अगर प्योर हिंदी वाले हैं, अठारह ऐसे हिंदी में लिखा और इसका ये पहले वाला उठा लिया और इसको यहां जोड़ दिया उपाधियां, उपाधियां का उन्मूलन, उन्मूलन में एंड कर दिया, खत्म कर दिया। अच्छा, ये उपाधियां कौन सी हैं? ये उपाधियां ब्रिटिश पीरियड में जो जैसे राय बहादुर, खान बहादुर ऐसी दी जाती थी वो हैं। इनमें क्या शामिल नहीं है, एक्सेप्शन क्या है, रेड वाला सारा award like Padmashri, Padma Bhushan, Padma Vibhushan, Bharat Ratna, military में जो ऑनर दिए जाते हैं अशोक चक्रा, परमवीर चक्रा, ए, इन इस कैटेगरी में वो शामिल नहीं है, क्योंकि वो उन लोगों ने कुर्बानियां दी है, उन्होंने देश के लिए कुछ किया है, उनको ये सम्मान के तौर पर दिया जाता है, तो ये आर्टिकल में से उनको निकाला गया है। It means किसी को भारत रत्न कहा जा सकता है। ये नॉर्मली एजुकेशनल और सैन्य विभाग से संबंधित है। हिंदी में नोट कर सकते हैं। एग्जाम्पल हैं जैसे ये लोग हैं, भारत रत्न इनको मिल चुका है, फॉर एग्जाम्पल लता मंगेशकर, सचिन। वो डिटेल में था, ब्रीफ में क्या है कि आपने आर्टिकल यहां पर चौदह लिखा, चौदह का बन गया बी, मैंने और बी ए हो जुड़ गया बिफोर लॉ, और इधर उसकी ब्रीफ डिस्क्रिप्शन लिख ली। पंद्रह का पी उठाया, यहां पर पी लिखा और प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन, ये याद हो गया। पंद्रह का तेरह इंपॉर्टेंट था, तीन निकाला, तीन उल्टा किया और ये बन गया वुमेन एंड चिल्ड्रन। उसके बाद S C, S T and economically weaker section. ठीक, ये टेबल में आप ऐसे लिख सकते हो। आ, दूसरी एग्जांपल एक और है पंद्रह तीन को याद करने की, वो क्या है, बस एक बस है उसमें पंद्रह जाने हैं, पंद्रह जनों में से तीन वुमेन हैं, चार पांच एस सी एस टी हैं और छह जाने गरीब हैं, इकोनॉमिकली वीकर हैं। तो ये आपके पंद्रह वाले सारे याद हो गए। पर ये लिखना है एक बार आपने, ये टेबल में भी लिख सकते हैं। सोलह का आया, एकदम छह बनाया और गोल किया अपॉर्चुनिटी पब्लिक एम्प्लॉयमेंट। सत्रह का एकदम आया, मुझे याद आया स्पर्श, इतना लिख लिया बस, अब ये इतना ही काफी है। अठारह का ये डिवीजन हुई तीन, ये लिखा उपाधियां, खत्म कहानी। अब एक एक्सरसाइज करते हैं जो जनरली एग्जाम में आती है। ये फॉर एग्जांपल मेरे को पूछा गया है कि मैच करना है, मैच करने के लिए चौदह लिखा, ये चौदह जब मैंने लिखा एकदम ऐसे करके इसकी बी बना ली। बिफोर ला कहाँ है, यहाँ पर बिफोर ला, ये रहा बिफोर ला, मैंने इसको इससे जोड़ दिया। दूसरा आर्टिकल पंद्रह, पंद्रह की पी थी याद, प्रोहिबिशन कहाँ है, प्रोहिबिशन ऑफ प्रोहिबिशन प्रोहिबिशन ये रहा प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन, ये प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन पंद्रह इसके साथ जुड़ गया। सोलह सोलह लिखा और ये गोल गोल घुमाया, ये आ गई अपॉर्चुनिटी। अपॉर्चुनिटी कहाँ है, ये रही, ये रही, ये है public equality of opportunity public employment, इसको इससे जोड़ दिया। सत्रह का जब भी सत्रह आया स्पर्श मुझे याद आया, स्पर्शता का कहाँ है, अनटचेबिलिटी, ये रहा, इसके साथ जोड़ दिया। अठारह का एकदम ये किया और ये तीन बन गया, ये मैंने किया उपाधियां, टाइटल कहाँ है, टाइटल बोलते हैं इसको, ये रहा अठारह टाइटल। और पंद्रह तीन, तीन का ये एकदम घुमा दिया, वुमेन बन गया, ये रहा वुमेन। तो इतनी जल्दी आप सॉल्व कर सकते हो इसको अगर लिख के करोगे तो। इसके साथ ही और वीडियो नेक्स्ट नीचे लिंक दिया गया होगा, वो देख सकते हो। आर्टिकल अगर आपको किसी एरिया में ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो आप वो एरिया जहाँ कंटेंट सजेस्ट कर सकते हैं, उसको कैसे याद रखना है आप उसको उस, उस पर वीडियो मिल जाएगा। लास्ट में फंडामेंटल राइट्स सभी को बड़ी क्विकली कैसे याद करना है वो वीडियो भी आ जाएगा, नीचे लिंक दिया गया होगा। Learn to actualize, doctor Tirath Singh, thank you.